में नमश्कार दोस्तों कैसे हैं आप लोग आज की वीडियो में हम बात करेंगे जो हमारी हिंदु ध्रहम में 16 संसकार है उनकी सबसे पहली होते हैं संसकार का जो शब्द है संसकार का मतलब होता है किसी चीज का परिमार्जिन करना किसी चीज को शुद करना जिसे अगर आप बरतंद होते हैं तो यह एक संस्कार है तो किसी भी कीछ को करना जिससे उसका अच्छा जल्टा है और यह जो अच्छा जल्ट की में बात कर रहा हूं तीन तरह से हम करते हैं एक शारे रूप से जिस वच्छे को संस्कार करें जिस जृत्ती का संस्कार करें उ उसका मानसिक बल में विद्धी हो, जो उसका मानसिक स्वास्ते बहुर परिपक्त को हो, और तीसरा होते है अध्यात्मिक उनद्धी को, तो हर संस्कार, कोई भी संस्कार होगा, उसको पीशे करने को जो धे है, वो है कि हम शारिक बल को, मानसिक बल को और अध्यात्मिक बल का स संसकार किये जाते हैं और बहुत कम लोगों को पता होगा बारा संसकार जो है वो जीवन परेंच चलते हैं इन बारा संसकारों को भी अगर मैं सब्डिवाइट करूं तो जो छे संसकार होते हैं वो हमारे बालनेकाल के संसकार है हमारे बच्छमन के संसकार है जो पांच संसकार वह शिक्षा से रिलेटिड है वह हमारी विद्या से शिक्षा से एडूकेशन से रिलेटिड है और एक संस्कार जो है वह हमारा विवा संस्कार है तो जीवन परेंथ हमारे यह 12 संस्कार तीन संस्कार मैंने का पहले तो 12 जीवन परेंथ 15 और एक संस्कार जीवन के बाद तो इ से सैजे समसकार बच्पन को भाले काल के सैजार का अदे है औरılar चैनल हिरही उव्यास कर तो आप हम एक हीए करकिंछ संसकार की बात करते थे जो पहला संसकार तो पहला संसकार है उसल के हैं जो स etी मोडय का संसकार दान के वो सबसे important समय होता है आप दिखी मैं कहते हुँ आपने बहुत कच्छों में आपने एक आलू का परंथा बनाया आपने आलू की स्टफिंग की तो उस आपने परंथा बन गया अपने पनीर का परंथा बनाने के बाद आप चाहें कि आलू का परंथा बने नहीं बन सकता आप आप सोझें इसमें थोड़ी सी प्याज और हरी मिर्ज भी अंदर स्टफिंग को थी तो आप नहीं कर सकते हैं जब घर्बावास्ता जब घर्ब का अधान हुआ उस समय जो संसकार थे उस समय जो मुरुद था उस समय जो भी संभावने थी वही संभावने आगे फली धूत ह है तो घर्बावादान का संसकार से मतलब है कि जब भी पदी पत्नी चाहें कि अवाब वह चाहें कि वह परिवार बढ़ाना चाहते हैं तो एक अच्छा मुरुद देखें अच्छा मुरुद का मतलब होता है उनकी मनोधशा अच्छी हो मतलब जो बच्चे का जर्म है वह करती है तो ऐसे भूते हैं गुड यूज है और जब कभी किसी बिना किसी वहागे बंदन के कोई कभ दहन करता है तो शारिप चीज एक ही है तो जब भी घर आप चाहते हैं कि आप जनम के लिए आप त्यार हैं तो उसका आपकी मनोधशा पती-पती की मनोधशा बहुत अच अबरे गरब मेरी पुत्री बनें तो जब भी आप शोचते हैं कि आप डिस टाइन को एक्समें दा फैमीली तो यह पन्दित के ज़ूरत नहीं बस आपका जो मनस्थितिति है वो अच्छी होने जी जो मनस्थितितिति है वो संतान जर्म की परति होनी जीए शूड नट भी अपने पित्रों को याद करिए और तब ऐसी अवस्ते में आप रहता करिए कि जो भी आत्मा चारों तरफ हैं जो भी शरीर लेने कुछ हैं तो एक अच्छी आत्मा इस शरीर में आए तो इसको हम गर्बाधान का संस्कार कहते हैं कि हमारा पहला संस्कार है और अच्छी आत्मा शरीर में प्रविश करेगी तो एक अच्छे बालक्या बालिका का जनम उस गर्ब से होगा तो यह बहुत इंपॉर्टेंट है तो आज के इतना ही अगली वीडियो में हम दो अगले संस्कारों की बात करेंगी धन्यवाद